हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से मैं स्वागत करता हूं अपने चैनल LTS में। बालकृष्ण इंडस्ट्री के बारे में बात करेंगे। पिछले कई बार हम इस पे वीडियो बना चुके हैं, हर क्वार्टर में इसके नतीजे भी अपडेट करते हैं। और मेरा भी ये चहेता स्टॉक है, टायर की जो मेरी चहेती कंपनी है, भारतवर्ष ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय बाजार में भी इसको जो अर्थ मूविंग टायर्स हैं, बड़े बड़े क्रेन्स के, आप समझिए कि इंडस्ट्रियल में जो इस्तेमाल होते हैं वो बड़े बड़े tyres, racing tyres, heavy duty tyres, ये सारे टायर्स बनाती है। तो हम इसके बारे में चर्चा करेंगे। रिसेंटली काफ़ी इसमें गिरावट हुई थी, कई कमेंट्स भी आए थे, तो आइए देख लेते हैं क्या वजह है जिसकी वजह से गिरावट हो रही है। देखिए, इसके बारे में मैं पहले तो बता चुका हूँ कि किस प्रकार के टायर का उत्पादन करती है, है ना। बड़े बड़े इक्विपमेंट्स के लिए, मशीनरी के लिए, हैवी क्रेन्स के लिए ये टायर बनाती है, ट्रैक्टर्स के लिए। तो जनरली अपने आप में एक लीडर और अनोखी कंपनी है, आप कह सकते हैं। तो यहाँ पे पहले हम कुछ नंबर्स देखेंगे, उसके पश्चात जो इनके फाइनेंशियल्स वो देख लेते हैं, क्वार्टरली रिजल्ट्स। उसके पश्चात हम न्यूज़ पे चर्चा करेंगे क्यों इसमें गिरावट आई, उसका कारण क्या हो सकता है। देखिए, पंद्रह सौ अट्ठावन रुपये यानी फिफ्टीन फिफ्टी एट पे जो है कल गिरा। कल तो खैर पूरे भारतीय बाजार में गिरावट थी, तो इसमें भी थोड़ी सी गिरावट आई, करीब बाईस रुपये गिरा। और अभी की जो market कैपिटल तीस हज़ार करोड़ की हो चुकी है, जबकि सात सौ आठ सौ के आसपास से कभी-कभी लो बनाया था लॉकडाउन के दरमियान। एक वर्ष में अगर देखते हैं बत्तीस परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न हमें मिल रहे हैं, लेकिन लो बनाया था करीब सात सौ के आसपास। अगर देखें छः सौ नवासी, छः सौ अस्सी रुपये के आसपास लो गया था ये गिरावट में मार्च अप्रैल में। तो उस समय जिन्होंने लिया होगा उनका पैसा डबल हो चुका है। अगर इसकी जो इंट्रिंसिक वैल्यू देखते हैं हम TICKERTAPE की साइड पे, तो current price is more than the intrinsic value. Stock has been generating better return on equity than bank FD. हम देखेंगे कितने रुपए पर शेयर आपको जो डिविडेंड पे किया है और एंट्री पॉइंट जो है इस समय good time to consider as stock it not in overbought zone और नो रेड फ्लैग्स, किसी प्रकार कोई जोखिम नहीं है। यदि हम पाँच वर्षों के रिटर्न देखते हैं तो चार सौ अड़तालीस परसेंट यानी चार साढ़े चार सौ परसेंट के आसपास आपका पैसा कुछ कम नहीं तो पाँच गुना कर दिया है एक लंबी अवधि में। पी रेशियो देखते हैं थर्टी वन का है, पीबी रेशियो देखते हैं तो सिक्स का है और डिविडेंड यील्ड जो निकल के आ रहा है वन पॉइंट टू एट परसेंट और जो सेक्टर का पी है नाइन्टी का है, तो सेक्टर के नाइन सेक्टर के पी से काफ़ी नीचे ट्रेड कर रहा है और सेक्टर का प्राइस टू बुक है थ्री पॉइंट नाइन सेवन, जबकि पीबी रेशियो थोड़ा सा डबल है। रेवेन्यू में अगर हम देखते हैं तो सत्रह साढ़े सोलह प्रतिशत की जंप है और प्रॉफिट में करीब सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा की जो है जंप है। सत्रह अट्ठारह में अगर हम देखते हैं फाइनेंशियल ईयर में तो बीस परसेंट से ज़्यादा की जंप है और प्रॉफिट में करीब दो परसेंट से ज़्यादा की जंप है। यदि हम अट्ठारह और उन्नीस में देखते हैं तो रेवेन्यू में साढ़े तेरह परसेंट की जंप है और प्रॉफिट में करीब सवा पाँच परसेंट की जंप है। यदि हम फाइनेंशियल ईयर 2019-20 में देखते हैं तो रेवेन्यू में यहाँ पे गिरावट है 6.74% और प्रॉफिट में यहाँ पे हालांकि 24% की जो है ग्रोथ देखी गई है। 15 फरवरी 2021 को पाँच रुपये पर शेयर के हिसाब से उन्होंने डिविडेंड पे किया है। जो लोग इसके, जो लोग इसमें निवेशित होंगे उनको मिला होगा। अगर हम प्रमोटर्स की स्थिति देखते हैं, प्रमोटर्स के पास 58.29% की शेयर होल्डिंग है। म्यूचुअल फंड इसमें 14.95% की होल्डिंग है और म्यूचुअल फंड्स ने यहाँ पे जो है डिक्रीज़ की हुई है।
अपनी होल्डिंग, इन्होंने प्रॉफिट बुकिंग की है, सिंपल सी बात है। एफ I S में देखते हैं तो इसमें 15.53% के एफ I Is हैं और हम आप जैसे लोग भी 11.19% के आसपास हैं। देखिए जो टोटल रेवेन्यू था पिछले वर्ष के क्वार्टर में ग्यारह सौ छियासी करोड़, जो कि पिछले क्वार्टर में था सितंबर 2020 में पंद्रह सौ अट्ठानवे करोड़, जो कि दिसंबर यानी क्वार्टर थ्री में हो गया पंद्रह सौ तिरसठ करोड़। इसी प्रकार से अगर हम मान लीजिए नेट प्रॉफिट देखते हैं, नेट इनकम शुद्ध मुनाफा अगर 223 करोड़ का था पिछले क्वार्टर में, जबकि पिछले वर्ष के क्वार्टर में और पिछले क्वार्टर में था 340 करोड़ और इस बार के क्वार्टर में हो चुका है 325 करोड़। अब आइए उस न्यूज़ की तरफ चलते हैं जिसकी वजह से इसमें काफ़ी जो है बिकवाली हो चुकी है, प्रॉफिट बुकिंग हुई है। जैसा कि आप देख सकते हैं, Balkrishna industries fresh capex of 1900 crore makes investor jittery, यानी कि जो इनकी तरफ से एक कमेंट्री की गई मैनेजमेंट की तरफ से कि कैपिटल एक्सपेंडिचर जो करना चाह रहे हैं उसके लिए इनको 1900 करोड़ के आसपास का जो है खर्च आएगा। The company's new capital expenditure outlay of 1900 crore has made investor jittery. This capex would be funded by internal accruals and debt if required. आप ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे इन्होंने कहा है कि जो ये खर्च आएगा, जो ज़रूरत पड़ेगी फंड की, वो हम इंटरनल यानी कि जो भी इनके पास रिजर्व्स वगैरह हैं उनका इस्तेमाल होगा, अदरवाइज डेट भी ले सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ी तो। तो इस वजह से देखिए होता क्या है, किसी कंपनी के लिए कर्जा वर्जा लेना थोड़ा सा इन्वेस्टर थोड़ा सा नाराज़ हो जाते हैं ना। अगर इंस्टीट्यूशंस बेचेंगे तभी इसमें झटका लगेगा, हम जैसे रिटेल निवेशक थोड़ी सी क्वांटिटी होती है उससे तो कुछ फ़र्क होने वाला है नहीं। तो कहीं ना कहीं डी I Is ने जो अपनी होल्डिंग बेची या प्रॉफिट बुकिंग कह सकते हैं, उस वजह से इसमें गिरावट देखी गई है। परंतु कंपनी में ऐसा कुछ नहीं है, सिर्फ इस न्यूज़ के अलावा। नंबर्स आपके समक्ष रखा है, ये क्वार्टर के ठीक ही ठाक हैं, अच्छे ही हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि जो बहुत बेकार आए हों। तो इस वजह से इसमें कोई चिंता वाली बात नहीं है, क्योंकि अगर कोई कंपनी अपना एक्सपेंशन करना चाहती है, कोई प्लांट्स यूनिट लगाना चाहती है, तो ये तो अप्रिशिएट करना चाहिए। इस तरीके से Balkrishna would invest 800 crore towards brown field expansion at its Bhuj plant to boost capacity of 50,000 million tons per annum from the from the existing 3 lakh MTPA. These are the expected to be completed by the first half of financial year 23. तो इस प्रकार से जो बीकेटी टायर्स है यानी बालकृष्ण इंडस्ट्री कह सकते हैं आप, वो अपना जो एक्सपेंशन करना चाहते हैं उसके लिए जो उन्होंने एक बताया कि हम हो सकता है कि हमें डेट भी लेना पड़ जाए, उस वजह से जो है market में थोड़ा सा इंस्टीट्यूशनल से हाहाकार मचा दिए, इस वजह से इसमें गिरावट देखी गई। परंतु चिंता वाली बात नहीं है, एक शॉर्ट टर्म गिरावट रही होगी। मुझे लगता है कि नंबर्स वगैरह अच्छे आ रहे हैं, प्रोडक्ट्स तो अब तो लॉकडाउन वर्ल्ड वाइड खुल ही रहा धीरे धीरे, फिर से इनके प्रोडक्ट्स की डिमांड बढ़ेगी और मुझे लगता है कि अभी नए हाई बनाएंगे और ऐसा लग रहा है। जिस प्रकार से इनके जो Top line bottom line high पे हाई बनाएंगे तो इस प्रकार से जो है कंपनी का शेयर प्राइस भी बढ़ सकता है। तो जो लोग निवेशित हैं निवेशित रहें, डिविडेंड भी अच्छा पे किया है पाँच रुपये पर शेयर के हिसाब से, और बढ़िया कंपनी अपने आप में टायर इंडस्ट्री में एक डाइवर्सिफाइड है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा कंपटीशन की गुंजाइश नहीं है। सिर्फ भारतवर्ष ही नहीं, इनका दुनिया भर के कई देशों में कारोबार है। दोस्तों, मैं सारी डिटेल्स नंबर्स वगैरह TICKERTAPE की साइट पे देख रहा था। आपको भी किसी कंपनी के बारे में Fundamental या स्टॉक के बारे में कुछ जानना हो तो आप TICKERTAPE की साइट या मैं इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आप उसकी ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हैं और किसी भी कंपनी किसी भी स्टॉक के बारे में आप जान सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।